श्रीमध हुम्रेविडीज में आपका स्वागत है और आपको बताएंगे कि चार प्रकार की भगवान की मुर्थियों का कभी दर्शन नहीं करना चीए इससे आप समस्या में आ सकते हैं या समस्या हो सकते हैं आधनिक समय में बेशक्त हर कोई मंदिर जाने के लिए समय नहीं निकाल पाता है लेकिन अधिकतर लोग के घरों में छोटा सा मंदिर या भगवान की तस्वीर जरूर होती है ऐसे में कई लोग तो ऐसे होते हैं जो सबसे पहले उठते ही भगवान की दर्शन करते हैं लेकिन क आप जानते हैं कि घर में भगवान की हर तरह की मुर्तियां या तस्वीर रखना वासू सास्ट के दिश्टी से सही नहीं माना जाता है। हम आपको बताएंगे उन मुर्तियों के बारे में जिनके दर्शन करने से आप परशानियों में गिर सकते हैं। भगवान की पीट दिखती मुर्ति कभी नहीं रखना चीए। कई बार ऐसा होता है कि मुर्तियों को साफस्टाई करते से मैं भगवान की मुर्ति की दिश्टा गूंग जाती है। ऐसे में भगावान का मुख सहीध इशा में नहीं होता है और कारण ये होता है कि हम फिर पीड देखते हैं तो पीट देखना भगवान का अच्छा नहीं होता खास करके स्री गनेश का पीट कभी नहीं देखना चीए इससे आप समस्या में आ जाएंगे फिर पूजा अस्तर पर दो मूर्तियां आमने सामने ने रखने चीए कभी भगवान की मूर्तियों का आमने सामने ने रखना चीए मूर्तियों के इस तरह के दर्सन करने पर रोजाना रड़ाई हो सकती है इसलिए दो मूर्तियों के बीच प्रयाप दूरी होने चीए इसलिए ऐसी मुर्दियों को जमीन में दबा देना चाहिए फिर नदी में प्रवाहित कर देना चाहिए ऐसी मुर्दियों के दर्सन करने से अशुखफल मिलते हैं बगवान की मुर्दियां बनाते समय कबी कभी चितरकार उनके मुक मंडल को सौमिता नहीं दे पाते हैं ऐसे में घर में भगवान के ऐसी कोई मुर्थी नहीं रखें जो रुष्ट या क्रूध में लगती है इससे घर में नगरात्मक्ता आती है इसलिए हम इसा सौमेता और हस्मुक तरह की भगवान की मुर्तियों घर में रखें रौध रुखतार या दुखिय मुक्वाले मुर्तियों को कदापी नहीं रखें तो धन्यवाद आप हमारी चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंडे देशी धन्यवाद